हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 17 अक्टूबर 2021 और आज के The Hindu newspaper को हम लोग डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसके Pdf को डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिलेगा, या सीधा Parivartan IAS Academy Telegram पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। फ्रंट पेज पे एक ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, वो है भारत अफगान इश्यू पर नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स की मीटिंग को होल्ड करने वाला है। और इससे पहले 20 अक्टूबर को जो मॉस्को प्रोसेस है उसमें भारत की एक टीम जाएगी उसके अंदर पार्टिसिपेशन करने के लिए, और तालिबान गवर्नमेंट ने डिप्टी प्राइम मिनिस्टर को वहाँ पर पार्टिसिपेशन करने के लिए भेजा है। अब जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर की मीटिंग होगी भारत के अंदर, जो भारत होस्ट करेगा, उसमें पाकिस्तान के एनएसए को भी इन्विटेशन भेजा गया। इनके अलावा अगर आप देखें इसमें Iran, Russia, China, Pakistan, Tajikistan और उज्बेकिस्तान रीजनल सिक्योरिटी डायलॉग होगा और इसको चेयर करेंगे national security adviser Ajit Doval साहब। इसके अलावा पाकिस्तान ने कंफर्मेशन नहीं दी कि वो इसके अंदर पार्टिसिपेट करेंगे कि नहीं करेंगे। इसी तरीके का एक दूसरे इवेंट में लोकसभा स्पीकर जो ओम बिरला साहब, उन्होंने पाकिस्तान की सीनेट के चेयरपर्सन को इन्विटेशन भेजा है। पार्लियामेंट्री लीडर की मीटिंग होने वाली कॉमनवेल्थ में, और क्योंकि ये हंड्रेड ईयर यानी एक सेंचुरी सेलिब्रेशन होने वाला है और public account committee of parliament के द्वारा जो अर्ली दिसंबर के अंदर होगा उसको लेकर इनविटेशन भेजा गया है। हालांकि इस पूरे प्रोसेस में अफगानिस्तान में जो भी इवेंट हो रहे हैं उसको लेकर जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स हैं उनकी मीटिंग होगी। मेनली टेररिज्म और ट्रांस नेशनल सिक्योरिटी को लेकर यहाँ पर डिस्कशन होने वाला है। अभी पाकिस्तान की तरफ से कोई कंफर्मेशन नहीं कि वो इसके अंदर पार्टिसिपेट करेंगे कि नहीं करेंगे, लेकिन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से ये ऑफिशियली भेजा गया और ये पाकिस्तान की तरफ से भी कंफर्म किया गया है। यहाँ पर कई लोगों के मन में सवाल है कि पाकिस्तान को क्यों इनवाइट किया गया, क्योंकि पाकिस्तान एक बड़ी लैंड बाउंड्री जो शेयर करता है अफगानिस्तान से। दूसरा, पाकिस्तान का एक इम्पोर्टेंट रोल भी है डायरेक्ट और इनडायरेक्ट इस पूरे प्रोसेस में। इसके अलावा अगर आप देखेंगे, हो सकता आने वाले टाइम में इंडिया एंड पाकिस्तान के बायलैटरल रिलेशन में भी थोड़ा सा इंप्रूवमेंट हो, क्योंकि अगर उनके NSA national security adviser India के अंदर आते हैं तो ये भी अपने आप में हिस्टोरिकल विजिट होगी, क्योंकि बहुत सालों बाद वो इंडिया के अंदर विजिट करेंगे। तो ये कंक्लूडेड सी एक न्यूज़ थी। इसके बाद पेज नंबर सेवन पे अगर आप देखेंगे तो दो तीन इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। पहली, हम लगातार देख रहे हैं जम्मू एंड कश्मीर में या वैली में जो सिविलियंस हैं उन पर अटैक किए जा रहे हैं, और इसी कॉन्टेक्स्ट में कल फिर अटैक किया गया और इसमें अटैक जो हुए, जो स्ट्रीट वेंडर हैं या, या एक तरीके से जो रेहड़ी मजदूरी करते हैं, रेहड़ी लगाते हैं, उनको या उनको अटैक किया गया, उनको मारा गया। और इसमें सस्पेक्टेड है लश्कर तैयबा के जो मिली, मिलिटेंट है वो इसके अंदर कहीं ना कहीं सस्पेक्टेड है, लश्कर तैयबा ग्रुप। इसके अलावा द फ्रंटियर रेजिस्टेंस ग्रुप जो है ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है, और सिविलियन पर अटैक का ये नाइन्थ इवेंट है, इसी महीने में नाइन्थ ये डेथ की हुई है। और इससे पहले अगर आप देखेंगे सेवन सिविलियंस की डेथ हुई थी और अब दो और नए केसेस आपको देखने को मिलते हैं। ये पूरे प्रोसेस में काफ़ी चैलेंजिंग, और ये इसके लेकर पहले ही बताया जा रहा था कि अफ़गानिस्तान में जो सिचुएशन, खासकर जो माइनॉरिटीज़ के अगेंस्ट अटैक हो रहे हैं या जो ऐसे एक तरीके से जो सिविलियंस के अगेंस्ट अटैक होते, सिविलियन के अगेंस्ट तो होते थे, लेकिन माइनॉरिटीज़ के अगेंस्ट जो अटैक हो रहे थे उसका भी कहीं ना कहीं रिलेशन इसको कनेक्ट करके देखा जाता है। इसी कॉन्टेक्स्ट में लगातार सर्च ऑपरेशन जो वो जारी है। यहाँ पर आप देखेंगे पूंछ के अंदर ऑपरेशन जारी है और पूंछ के अंदर एक फॉरेस्ट एरिया के अंदर, लेकिन सैड न्यूज़ ये है कि हमारे कई सारे जवान भी इसके अंदर शहीद हुए और उनको जो टेररिस्ट है उनको एक तरीके से ट्रेस करने को लेकर ऑपरेशन लंबा है, क्योंकि फॉरेस्ट एरिया वहाँ पर ऑपरेशन करना भी काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है। इसके जस्ट राइट हैंड साइड यहाँ पर आप एक न्यूज़ देखेंगे, एनएसजी यानी नेशनल सिक्योरिटी गार्ड ये प्रोवाइड करेगी anti drone cover in Jammu and Kashmir. Recent में हमने ज़रूर सुना होगा कि इंडियन एयरफोर्स स्टेशन पर जो अटैक हुए थे ड्रोन्स के थ्रू, जिसमें कुछ एयरमैन जो इंजर हुए थे और बिल्डिंग्स को डैमेज करने की कोशिश की गई थी, उसको ध्यान में रखते हुए यहाँ पर एक स्टेटमेंट दी गई है नेशनल सिक्योरिटी गार्ड्स के द्वारा कि वो डिप्लॉय करेंगी एंटी ड्रोन कवर। और क्योंकि ये जो मॉडर्न टेक्निक्स है टेररिज्म की, जिसको टेक्नोलॉजी बेस्ड टेररिज्म बोलते हैं, जिसमें ड्रोन्स के थ्रू अटैक करना, इस तरह की चीज़ें काफ़ी डिफ़िकल्ट होती है। तो भारत में काउंटर टेररिज्म प्रोफाइल को लेकर या कैसे इस तरह के टेररिज्म को काउंटर करना उसको लेकर स्ट्रेटजी बनाई जा रही है, उसी कॉन्टेक्स्ट में ये भी एक नए तरह के चैलेंज को कैसे काउंटर करना उसी चीज़ को लेकर यहाँ पर भी मेंशन किया गया है कि नेशनल सिक्योरिटी गार्ड, जिसको ब्लैक कैट्स भी बोलते हैं, ये अब प्रोवाइड कर, कराएंगी सिक्योरिटी या एंटी ड्रोन कवर जो है वो ऑफर किया गया है नेशनल सिक्योरिटी गार्ड्स के द्वारा। ठीक है, तो बहुत ही छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन जो आपको देखने को मिलेगी। इसके बाद इस पेज पे जो मेन इन्फॉर्मेशन है, ये वाली इन्फॉर्मेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। एस जयशंकर जो कि फॉरेन मिनिस्टर साहब हैं, वो विजिट करेंगे इसराइल में। ये हाई लेवल की एंगेजमेंट मीटिंग होने वाली है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा वो इसराइल के फॉरेन मिनिस्टर से भी बातचीत करेंगे, वहाँ के पीएम से, वहाँ के प्रेसिडेंट से, वहाँ के जो पार्लियामेंट के स्पीकर हैं उनसे भी बातचीत करेंगे। तो पाँच दिन की विजिट होने वाली है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ये विजिट इससे पहले अगर आप देखेंगे, इसराइल के जो प्राइम मिनिस्टर हैं नेफ्ताली बेनेट सिर्फ पाँच चार महीने पहले बने थे और उनके बाद ये विजिट भारत के पर्सपेक्टिव में भी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि 2017 के बाद भारत की तरफ से कोई हाई लेवल की मीटिंग होने वाली है। इनके अलावा इस विजिट के अंदर वहाँ के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं इसराइल के यायर लेपिड, इनसे भी मुलाकात होगी, बातचीत होगी। और जो कि माने जाते हैं अल्टरनेट प्राइम मिनिस्टर हैं इसराइल में। अल्टरनेट क्यों है? क्योंकि इस टाइम जो बेंजामिन नेतन्याहू के बाद जो सरकार बनी थी नेफ्ताली की, उन्होंने कोलिशन गवर्नमेंट बनाई, अलग-अलग पार्टीज़ के साथ गवर्नमेंट बनाई और 2023 में रोटेशन होगा। रोटेशन इन द सेंस कि ये प्राइम मिनिस्टरशिप को छोड़ेंगे और नए प्राइम मिनिस्टर बनेंगे याइर लेपिड। तो कोलिशन एग्रीमेंट में ये है कि प्रीमियरशिप को रोटेट किया जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर ये प्रेसिडेंट इजाक हेरजोग से मुलाकात करेंगे, प्राइम मिनिस्टर बेनेट से मुलाकात करेंगे और केनसेट जो कि वहाँ की पार्लियामेंट को बोलते हैं मिकी लेवी, उनसे भी बातचीत, इनके स्पीकर उनके जो उनसे भी बातचीत होगी। इनके अलावा इजरायली एम्बेसडर जो है designate to India Naor Gilon, इनसे भी इनकी मुलाकात होने की पॉसिबिलिटी है। और इन्होंने ये बताया कि ये इंटेंसिव विजिट है, राइट। 2017 के बाद जब हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने यहाँ पर विजिट करी थी तब इन, जो इंडिया एंड इसराइल के रिलेशन उसको स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप में कन्वर्ट किया गया था। 2017 से लेकर अब तक अगर आप देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट हुए हैं रिलेशन में। भारत और इसराइल के रिलेशन में दो इंपॉर्टेंट चीज़ें, एक है एग्रीकल्चर, दूसरा DEFENCE सेक्टर, राइट। इनके अलावा नॉलेज बेस्ड पार्टनरशिप को इम्प्रूवमेंट करना, कोलेब्रेशन करना, इनोवेशन और रिसर्च के अंदर, मेक इन इंडिया को बूस्टअप करना, ये सारी चीज़ें जो है प्रायोरिटी के अंदर होगी। इनके अलावा इंटरेक्ट करेंगे बिजनेस लीडर से, हाईटेक से, इनोवेशन इंडस्ट्री, इन सबसे इन तरीके से इंटरेक्शन होगा। और लास्ट में यहाँ पर मेंशन किया गया कि ट्रिब्यूट टू सोल्जर्स, हेफा एक वहाँ पर जगह है, हाइफा भी बोल सकते हैं, जो कि पहले वर्ल्ड वॉर के बाद जो लोग एक तरीके से सोल्जर जिनकी डेथ हो गई थी उनको ट्रिब्यूट करने के लिए एक प्लेस है। तो वहाँ पर ये जाएंगे और इंडियन ओरिजिन ज्यूज कम्युनिटी से मिलेंगे, इंडोलॉजिस्ट से मिलेंगे, इंडियन स्टूडेंट जो वहाँ पर स्टडी कर रहे हैं उनसे भी उनकी मुलाकात होने वाली है। ये विजिट अपने आप में तब भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि पिगासस सर्विलेंस को लेकर, पिगासस स्पाईवेयर को लेकर काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहा था जब मानसून का सेशन चल रहा था पार्लियामेंट का। तो उसमें ये भी माना जाता था कि इजरायली कंपनी एनएसओ का एक पिगासस सॉफ्टवेयर इसके अंदर यूज़ किया गया। कंपनी ने बोला कि एनएसओ केवल गवर्नमेंट को, एजेंसीज को ही सॉफ्टवेयर भेजती है। तो इस कॉन्टेक्स्ट में काफ़ी ज़्यादा डिबेट भारत के अंदर भी, क्या भारत सरकार ने जासूसी करवाई, क्या स्पाई करवाई, ये सारी चीज़ें हैं उनके उन उस दौरान ये विजिट काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है। इससे पहले आप देखेंगे जो प्राइम मिनिस्टर थे इसराइल के बेंजामिन नेतन्याहू, उस टाइम प्राइम मिनिस्टर थे, उनके ऊपर भी कहीं ना कहीं एलिगेशन लगता था, भारत के प्राइम मिनिस्टर के अगेंस्ट भी एलिगेशन लगता था कि क्या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया स्पाई करवा रही, क्या जासूसी करवा रही है, क्योंकि बहुत सारे जर्नलिस्ट के, पॉलिटिशियन के, बिजनेस फिगर्स के जो है वो नंबर्स इसके थ्रू रिवोल्यूशन कर दिए गए थे, उनके नंबर डिटेल जो है वो शेयर कर दी गई थी और एक सर्विलेंस को लेकर कंट्रोवर्सी जो है वो देखने को मिली थी। देखिए पिगासस सॉफ्टवेयर के फ्रंट में एक नाम यूज़ किया गया एनएसओ। एनएसओ बेसिकली तीन पर्सन्स के नेम से ये बना है। इसके बाद पेज नंबर नाइन पे दो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो हम कवर करेंगे। सबसे पहले army air defence steps up procurement करके न्यूज़ है, यानी इंडियन आर्मी या DEFENCE प्रोक्योरमेंट को जो है स्टेप अप करेगी, उसको बूस्टअप करेगी या उसको पेश करेगी, इसके बारे में है। इसके अलावा नीचे जो एक न्यूज़ आपको देखने को मिलेगी ये है सेलाइन सॉइल के रिक्लेमेशन को या एक तरीके से उसको इम्प्रूवमेंट करने को लेकर कैसे सुंदरबन में एक स्टडी हुई उसको लेकर हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पर army air defence step up procurement करके जो मेंशन किया गया, इसका मतलब ये है कि इंडियन आर्मी या DEFENCE सेक्टर के प्रोक्योरमेंट को फास्ट किया जाएगा और उसको लेकर जैसे कई सारे सेक्टर्स में जो एक तरीके से ट्रायल्स चल रहे हैं, जहां पर जो इश्यूज हो रहे हैं डील को फाइनलाइज करने में डिले हो रहे हैं, उन सबको सॉर्ट आउट करने को लेकर स्पीड अप किया जाएगा। यहाँ पर ये फोटोग्राफ आप देख रहे हैं, आकाश मिसाइल का सरफेस टू एयर मिसाइल है जो कि एयर DEFENCE के लिए प्रोक्योर की गई है, राइट। तो इसी कॉन्टेक्स्ट में आर्मी एयर DEFENCE के द्वारा DEFENCE सेक्टर में आर्मी को मॉडर्नाइजेशन करने को लेकर लगातार जो इंप्रूवमेंट किए जा रहे हैं, उसी कॉन्टेक्स्ट में ये बोला गया कि अगले कुछ महीनों में लगातार डील्स और ट्रायल्स होंगे। इस कॉन्टेक्स्ट में कई सारी मिसाइल्स के बारे में यहाँ पर मेंशन किया गया, जैसे Akash surface to air missile है। इसके अलावा under development medium range surface to air missile, इसको M R S A M भी बोलते हैं। Igla S very short range air defence शोर्ट system जो कि हम रशिया से परचेज करेंगे। ये सारे सिस्टम को लेकर प्रोक्योरमेंट करना, उनके ट्रायल्स करना, उसको रैंप अप किया जाएगा, उसको स्पीड अप किया जाएगा। इसके अलावा आर्मी जो है लगातार एक तरीके से कॉन्ट्रैक्ट कर रही है किसके साथ, इग्ला एस सिस्टम के प्रोक्योरमेंट को लेकर, ताकि इमरजेंसी प्रोक्योरमेंट उसका हो सके। और टू फ्रंट पे जो चाइना और एक साइड पाकिस्तान हम सिचुएशन देखते हैं, उस कॉन्टेक्स्ट में DEFENCE सेक्टर में खासकर इंडियन आर्मी का मॉडर्नाइजेशन होना बहुत ज़रूरी है। इसी कॉन्टेक्स्ट में आप देखेंगे आकाश रेजिमेंट भारत के अंदर दो इस टाइम है और दो और रेजिमेंट बनाने को लेकर नेगोशिएशन चल रही। आकाश बेसिकली इंडिजिनियसली डिज़ाइन एक तरीके से मिसाइल है जिसकी रेंज है twenty four, twenty five kilometre. इसी तरीके से M R S A M के वेरिएंट्स को लेकर भी लगातार एफर्ट किए जा रहे हैं, जिसमें डी आर डी ओ के द्वारा और इजरायली एयरस्पेस इंडस्ट्री के द्वारा। ये M R S A M शायद बराक मिसाइल के बारे में बात कर रहा है। तो ये आप लोग कंफर्म करेंगे कि M R S A M में जो इसराइल की एयर स्पेस इंडस्ट्री और D R D O DEFENCE research और डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा बनाई जा रही है, क्या ये बराक मिसाइल के बारे में बात कर रहे हैं, राइट। इसको लेकर ये बोला गया कि फाइनल स्टेज के अंदर ट्रायल्स है और आने वाले कुछ महीनों में ये सारी की सारी चीज़ें कंप्लीट होगी और उसके बाद इंडक्शन होगा भारत की आर्मी के अंदर, ठीक है। इसके अलावा अगर आप देखें DEFENCE फंक्शन जो है तीन लेवल पर काम करता है, gun missile system, medium range और हाई रेंज। इसके अलावा यहाँ पर गन्स में भी दो टाइप की होती है, एडी गन्स या एडी गन मिसाइल सिस्टम और एडी सेल्फ प्रोपेल्ड गन्स, ठीक। तो ये बहुत डेप्थ में इसके बारे में एक्सप्लेन कर रहा है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे इंडिजिनसली चाहे आकाश एस एस ए एम है या M R S A M है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है हाई रेंज के पर्सपेक्टिव से, ठीक। इसके अलावा इंडियन एयरफोर्स भी लगातार अपने, यानी यहाँ पर M R S A M जो इंडियन एयरफोर्स को भी हैंड ओवर की गई थी, जिसकी रेंज है 70 किलोमीटर तक रेंज जो है वो काउंटर कर सकती है। इसके अलावा इग्ला एस वशरोड जो डील है वो उसमें डिले हुआ और उसकी डील डिले की वजह से काफ़ी प्रॉब्लम भी हुई। इग्ला एस के बारे में इससे पहले कुछ और कंपनीज के साथ भी ट्रायल्स एक तरीके से एग्रीमेंट थे, जैसे एम बी डी ए फ्रांस और साब ऑफ स्वीडन, इनको लेकर डिस्कशन हुआ था, लेकिन फाइनल जो डील हुआ वो ही थी इग्ला एस के साथ, और उसमें भी काफ़ी ज़्यादा डिले हुई। तो उसको बूस्टअप करने के लिए, उसको तेज़ करने के लिए, उस प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि उसको स्पीड अप करना ज़रूरी, रैंप अप करेंगे। इसके अलावा एयर DEFENCE गन्स को भी प्रोक्योरमेंट करने को लेकर परमिशन दी गई है और इसमें अलग-अलग नंबर बताया गया कि इतनी गन्स, इतने एयर DEFENCE गन्स या इतने राउंड्स की एम्यूनेशन जो है वो प्रोक्योरमेंट करने को लेकर या डेवलप करने को लेकर लगातार काम चल रहा है। इसके बाद एक स्टडी हुई, ये स्टडी हुई सुंदरबन में। सुंदरबन में बेसिकली स्टडी का मेन थीम क्या थी कि सलाइन सॉइल जो है, यानी जो नमकीन मिट्टी हो जाती है, खारे पानी की वजह से जो मिट्टी में लवणता बोलते हैं Hindi में इसको, ठीक है, उसको रिक्लेमेशन यानी उसको इम्प्रूवमेंट करने से सुंदरबन में एक तरीके से एग्रीकल्चर फार्मिंग सेक्टर के लिए काफ़ी इम्प्रूवमेंट देखने को मिला है और long term sustainable ecological and economic empowerment के रूप में फार्मर के कॉन्टेक्स्ट में देखने को मिला, यानी फार्मर्स को सस्टेनेबल इकोलॉजिकल और इकोनॉमिक एम्पावरमेंट में मदद मिलती है। अब ये पूरा इशू बेसिकली है क्या, रिसेंट में आपने देखा होगा साइक्लोन यास के बारे में पढ़ा होगा जो मई के आसपास आया था। उसके बाद इस पर्टिकुलर एरिया में, सुंदरबन वाले एरिया में जो किसान हैं वो, उनको लगता था कि शायद इस बार क्रॉप्स नहीं होगी, क्योंकि अगर मिट्टी में बहुत ज़्यादा सलाइन है या लवणता हुई है तो उसकी कैपेसिटी जो है, यानी जो क्रॉप्स की रेजिस्टेंस अगेंस्ट सलाइन, वो बहुत ही कम हो जाती है, क्रॉप्स डेवलप नहीं हो पाती। इस कॉन्टेक्स्ट में, अ, कुछ साइंटिस्ट ने, कुछ इकोलॉजिस्ट ने, अ, जो कंजर्वेश-, अ, कंजर्वेशनिस्ट है, इन्होंने एक ऑपरेशन चला ताकि कल्टीवेट किया जा सके, यानी धान की खेती वहाँ पर की जा सके। इसको लेकर एक टेक्नोलॉजी के जो सस्टेनेबल इकोलॉजिकल और इकोनॉमिक एम्पावरमेंट को लेकर इन्होंने जो शॉर्ट टर्म की साइक्लोन के बाद कैसे एक रिलीफ की तरह काम करेगा उसको लेकर इन्होंने एक प्रोजेक्ट इनिशिएट किया और इसमें उनको सक्सेस मिली है। जनरली कोई भी अगर सलाइन, अ, एक तरीके से मिट्टी है उसको इम्प्रूवमेंट करने के लिए ये एक तरीका अपनाया जाता है कि, अ, डीसैलिनेशन कर दीजिए, फ्रेश वाटर उसके अंदर इम्पोज कर दीजिए। बट ये एक डिफ़िकल्ट है सुंदरबन वाले एरियाज़ में, क्योंकि फ्रेश वाटर की क्वांटिटी को वहाँ पर कंटेन करना ये इतना आसान नहीं है। दूसरा, अगर आप सल-, अ, सलिनिटी को अगर आप ऑब्जर्व करेंगे, इसको डेसी सीमेंस के अंदर ऑब्जर्व किया जाता है, ये भी काफ़ी ज़्यादा हाई थी। उसके बाद इन्होंने जो एक्सरसाइज कंडक्ट करी वो उसके बाद ये कमी आई और प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिटी की वैरायटी ऑफ पैडी जो है वो कम एक तरीके से रेजिस्टेंट होती है सलाइन के, अ, प्रति, यानी, अ, सैलिनिटी वाली सोइल के प्रति। उस कॉन्टेक्स्ट में इनका जो रिसर्च है, उनकी जो स्टडी है या डीसैलिनेशन एक्सरसाइज है साइंटिफिक सपोर्ट के थ्रू, ये काफ़ी इम्प्रूवमेंट करती है। और दूसरा ये माना जाता है कि अगर ये सक्सेसफुल होती है तो सुंदरबन में जो फार्मर्स हैं उनके लिए एक नए तरह के इनिशिएट या नए तरह के स्टेप्स के रूप में देखने को मिलेगा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट, लेकिन ब्रीफ में एक इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए।
इसके बाद पेज नंबर टेन पे जो वर्ल्ड अफेयर दिया गया है, इसमें दो तीन चीज़ें आपको पढ़ने को मिलेगी, लेकिन मेन जो है दो नई चीज़ें हैं जो हम पढ़ेंगे इसमें। पहला, श्रीलंका आइंग ग्रीन एग्रीकल्चर। अभी ग्रीन एग्रीकल्चर क्या होता है, श्रीलंका इस तरह की चीज़ें क्यों सोच रहा है इसके बारे में। और दूसरा, आसियान की मीटिंग होने वाली है उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो श्रीलंका आई ग्रीन एग्रीकल्चर का मतलब ये है कि श्रीलंका जो फर्टिलाइज़र एक तरीके से इंपोर्ट करता है उसको रिप्लेस करेगा ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र प्रोड्यूस जो कि कंट्री के अंदर ही बनता है। देखिए श्रीलंका वो कंट्री है इस टाइम दुनिया में जो शायद इकोनॉमिक क्राइसिस की एक लिमिट क्रॉस कर चुका है, क्योंकि वहाँ पर डेट यानी कर्ज इतना ज़्यादा हो चुका है कि उसको पे करने के लिए उसको या तो ज़मीन लीज पर देनी पड़ रही है जैसे चाइना के कॉन्टेक्स्ट में, या वो अपनी एक तरीके से एरिया को बिल्कुल एक तरीके से बोल सकते हैं वहाँ पर इतना फॉरेन इन्वेस्टमेंट है, फॉरेन कर्जा हो चुका है कि उसको पे करने के लिए उनके पास फॉरेक्स रिजर्व नहीं है या करेंसी नहीं है। और मोस्टली कंट्री अगर आप देखेंगे फर्टिलाइजर के कॉन्टेक्स्ट में वो इंपोर्ट पर डिपेंड, भारत भी इंपोर्ट करता है, श्रीलंका भी एक ह्यूज अमाउंट में फर्टिलाइज़र जो इंपोर्ट करता है। इस कॉन्टेक्स्ट में एक तो फर्टिलाइज़र की रिक्वायरमेंट को इम्प्रूव करने के लिए, देश के फॉरेक्स रिजर्व को इम्प्रूव करने के लिए इन्होंने स्टेप लिया कि भाई अब जो फर्टिलाइज़र है, जो केमिकल वाला फर्टिलाइज़र्स होता है उसको रिप्लेस करेगा ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र, ठीक। और इसके अलावा यहाँ पर इन्होंने चाइना का एक जो शिपमेंट था जिसके थ्रू ये प्रोक्योरमेंट करते हैं उसको बैन कर दिया। हालांकि चाइना ये बोलता है कि ये इल एडवाइज या अनसाइंटिफिक है, फार्मर भी इसको एक तरीके से विरोध करते हैं इस मूव को, क्योंकि उनको लगता है कि ऑर्गेनिक बेस पे पहली बात तो इतना इफेक्टिव नहीं है, दूसरा ये भी एक इशू, ये वो चाहते थे कि बैलेंस क्रिएट किया जाए कि एग्रीकल्चर और कहीं ना कहीं एक तरीके सॉरी एक केमिकल और ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र के बीच में। श्रीलंका के सामने सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, ट्रिपल टी इकोनॉमी आप मानते हैं इसको, जैसे टेक्सटाइल है, टूरिज्म है और टी है, लेकिन तीनों में कॉन्ट्रैक्शन हुआ तो फॉरेन एक्सचेंज बहुत ही कम है। और फॉरेन एक्सचेंज में अगर आप देखेंगे केवल फर्टिलाइज़र का, केवल फर्टिलाइज़र को 300 से 400 मिलियन डॉलर का इनका एस्टिमेशन है, इंपोर्ट पर इतना डॉलर इनको खर्च करना पड़ता है। उस कॉन्टेक्स्ट में ये अपनी अमाउंट को सेव करने के लिए एक ऐसा स्टेप ले रहे हैं जिसके थ्रू एक तरीके से इंपोर्ट भी कम हो और मिट्टी की जो क्वालिटी है वो भी इम्प्रूवमेंट हो। तो इसमें अगर आप देखेंगे कि अगर ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र को इम्प्रूवमेंट मिलता है या वहाँ पर बढ़ावा मिलता है, ग्रीन एग्रीकल्चर को प्रमोट मिलता है, ये स्टेप अच्छा हो सकता है। लेकिन जो डिपेंडेंसी है या एक तरीके से एकदम से रिप्लेस कर देना, ये शायद चैलेंजिंग है। इसीलिए वहाँ के किसान भी ये बोल रहे हैं कि भाई वहाँ पर आप बैलेंस क्रिएट करिए दोनों के बीच में, ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र और जो केमिकल वाला एक तरीके से फर्टिलाइज़र होता है उनके बीच में बैलेंस क्रिएट करने की रिक्वायरमेंट है। इसी कॉन्टेक्स्ट में श्रीलंका चाइना से जो 96,000 टन का शिपमेंट था इन्होंने होल्ड कर दिया था। हालांकि चाइना ने ये बोला था कि बहुत ही हेस्टी कंक्लूजन आपने लिया, बहुत जल्दबाजी में ये कंक्लूजन लिया जिसका कोई साइंटिफिक बेस नहीं है, क्योंकि चाइना तो बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र सप्लाई करता है दुनिया भर में। और चाइना की अगर आप इकोनॉमी को ऑब्जर्व करेंगे, चाइना बहुत हद तक एक्सपोर्ट पर डिपेंड कंट्री है। अगर एक्सपोर्ट चाइना से नहीं होगा तो चाइना की इकोनॉमी भी कॉन्ट्रैक्शन करेगी, क्योंकि जैसे भारत की इकोनॉमी को माना जाता है कंजप्शन बेस्ड इकोनॉमी है कि अगर हमारे यहाँ पर प्रोडक्शन होता है तो हमारी कंजप्शन की कैपेसिटी भी है, लेकिन चाइना की बहुत हद तक चीज़ें जो है वो एक्सपोर्ट पर डिपेंडेबल है। इसके बाद आसियान कंट्रीज़ की मीटिंग होने वाली है, आसियान जिसमें टेन कंट्रीज़ है, और यहाँ पर ये बोला गया कि म्यांमार के जो जनता चीफ है यानी यहाँ के मिलिट्री चीफ जो है उनको इनवाइट नहीं किया जाएगा। ये अपने आप में एक नई तरह की इवेंट है। 26 से 28 अक्टूबर तक ये मीटिंग होने वाली। यहाँ पर ये मेंशन कर दिया गया है कि नॉन पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव नहीं होगा। नॉन पॉलिटिकल का मतलब क्या है कि म्यांमार के अंदर इस टाइम जो सत्ता में है वो मिलिट्री चीफ है। इसी को लेकर आसियान ग्रुप ने, क्योंकि आसियान को इस टाइम चेयर कर रहा है ब्रुनेई दारुसलाम, तो यहाँ पर इन्होंने बोला कि भाई आपको इनवाइट नहीं करेंगे। मैं म्यांमार के बारे में आपको बता दूं कि म्यांमार में जो सरकार इस टाइम पे है वो मिलिट्री चीफ के द्वारा जो है लीड की जा रही है, क्योंकि जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट बनी थी वो उनको उन्होंने उसको हटाया और उसके बाद एक तरीके से खुद की सरकार उन्होंने क्रिएट की, बनाई, और उसी चीज़ को लेकर पूरी दुनिया में विरोध भी होता है। इवन म्यांमार के अंदर भी बड़े लेवल पर प्रोटेस्ट होता है एंटी गवर्नमेंट या मिलिट्री के अगेंस्ट की डेमोक्रेटिक प्रोसेस के थ्रू जो गवर्नमेंट बनी है उसको आपने हटाया, उनको डिटेन किया गया और इस तरीके से इवेंट वहाँ पर देखने को मिलते हैं। इसके बाद पेज नंबर 11 पर जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी का कॉलम दिया गया, देखिए साइंस एंड टेक्नोलॉजी में आज यानी 17 अक्टूबर 2021 को कोई स्पेसिफिक न्यूज़ नहीं है। जनरल न्यूज़ जिसके बारे में जो डेली बेसिस पर होती है, जैसे वायरस को लेकर या कंसनट्रेटर को लेकर, इस तरह की जो न्यूज़ है, तो ये बहुत ही नॉर्मल सी इन्फॉर्मेशन। अगर आप इसको बहुत ज़्यादा अगर एग्जाम पर्सपेक्टिव से देखेंगे तो इतनी ज़्यादा रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन नहीं है। फिर भी अगर आपको मन करे इसको पढ़ने का तो आप पढ़ सकते हैं, लेकिन स्पेसिफिक न्यूज़ यहाँ पर मेंशन नहीं की गई है कोई की टारगेटेड जैसे UPSC सीएससी से टारगेटेड हो। इसके बाद एफएक्यू के अंदर तीन टॉपिक जो पूरे वीक में न्यूज़ में रहे उनके बारे में डिस्कस किया गया। तो मैं आपको ब्रीफ में इसके बारे में बता दूं तीनों टॉपिक के बारे में कि बेसिकली ये है क्या, ताकि आप एक अपडेटेड रहें। देखिए लेफ्ट हैंड साइड जो न्यूज़ दी गई वो दी गई है वैक्सीन फॉर मलेरिया, जिस रिसेंटली डब्ल्यू एच ओ ने रिकमेंडेशन करी है बच्चों के लिए वैक्सीन सब सहारन अफ्रीकन कंट्रीज़ के अंदर। क्या ये भारत को बेनिफिट करेगी, तो ये इंपॉर्टेंट है। मस्क्रिक्स नाम है इसका, वैसे इसको एक और नेम से भी जाना जाता है, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। आर टी एस वैक्सीन बोलते हैं, वैसे मस्क्रिक्स भी बोलते हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर टाटा को जो एक तरीके से एयर इंडिया को वापस टाटा ने रीटेक किया, इसके बारे में बताया गया। इसके अलावा नीचे दिया गया कोल क्राइसिस के बारे में। तीनों टॉपिक बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहे हैं तो नए नहीं है, एक रिपीट मोड में टॉपिक को रखा गया। इनके बारे में ब्रीफ में सबके बारे में देखेंगे क्या है बेसिकली। रिसेंट में डब्ल्यू एच ओ ने रिकमेंडेशन करी है, ये पहली डब्ल्यू एच ओ रिकमेंडेशन वाली वैक्सीन होगा जिसको अप्रूवल दी गई। वैसे तो मलेरिया की वैक्सीन यूरोपियन कंट्री में है, लेकिन डब्ल्यू एच ओ ने जो अप्रूवल करी वो पहली है, ये मस्क्रिक्स नेम से होगी और इसमें टेम्परेचर भी मेंशन किया गया है दो डिग्री सेल्सियस से एट डिग्री सेल्सियस तक आपको ये प्रिजर्व करनी है। इसके अलावा यहाँ पर इसी चीज़ को लेकर एक पायलट प्रोग्राम चले हैं कीनिया, घाना, मलावी के अंदर और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट मानी जाती है सब सहारन रीजन के अंदर, यानी अफ्रीका के सब सहारन रीजन में बच्चों के लिए जो अप्रूवल दी गई है उनमें काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे, क्योंकि मलेरिया की वजह से बड़े लेवल पर डेथ होती है, उसको प्रोटेक्ट किया जा सकता है। लाइफ थ्रेटनिंग डिजीज़, ये नंबर जो बताए गए हैं 2019 में डब्ल्यू एच ओ ने एस्टिमेट किया था कि two to nine million cases देखने को मिले और इसमें चार लाख नौ हज़ार के आसपास जो है डेथ हुई थी और इनमें 67% बच्चों की डेथ हुई थी, इसलिए बच्चों को सबसे पहले अप्रूवल दिया गया है, राइट। और अफ्रीकन कंट्री में रिस्क ज़्यादा है, सबसे पहले अफ्रीका के अंदर इसमें प्रायोरिटी में रखा गया है, तो इसी चीज़ को लेकर ये मेंशन किया गया। भारत को क्या बेनिफिट करेगी? देखिए भारत को बेनिफिट ये डेफिनेटली करेगी अगर, क्योंकि भारत में जो नंबर ऑफ़ केसेज है मलेरिया के वो काफ़ी ज़्यादा और नंबर ऑफ़ डेथ भी भारत में ज़्यादा देखने को मिलती है। हालांकि फ़िलहाल अप्रूवल नहीं है इसमें, भारत में इसमें अप्रूवल नहीं, और आने वाले टाइम में हो सकता है कि भारत भी जल्द अप्रूवल दे। देखिए मलेरिया के कई तरह के आ, बोलते हैं ना वेरिएशन देखने को मिलते हैं, वेरिएंट देखने को मिलते हैं, कित, किस लेवल का वेरिएंट कितना इफेक्टिव है अलग अलग देखने को, जैसे कोविड नाइन्टीन में डेल्टा वेरिएंट है, इस तरह के वेरिएंट देखने को मिलते हैं। मलेरिया में भी सब टाइप्स हैं और उसको आइडेंटिफाई करना, वैक्सीनेशन करना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ये क्योंकि एक यूरोपियन कंट्री के द्वारा, कंपनी के द्वारा बनाएगी, उसमें टेक्नोलॉजी को क्या ट्रांसफ़र करेंगे नहीं करेंगे और क्या प्रोडक्शन करेंगे कि नहीं करेंगे, वो सारी चीज़ें हैं। या भारत केवल इंपोर्ट करेगा, ये सारी चीज़ें इशू देखने के लिए अभी पेंडिंग है। लेकिन ये माना जाता है कि भारत का जो मेडिसिन सेक्टर है या एक तरीके से फार्मास्यूटिकल सेक्टर है, ये बड़े लेवल पर वैक्सीन को प्रोडक्शन करने में मदद करेगा अगर ये कंपनी टेक्नोलॉजी को शेयर करेगी, ट्रांसफ़र करेगी, जो थोड़ा मुश्किल भी लगता है क्योंकि किसी कंपनी ने अगर डेवलप करी है तो वो एक उस पर पेटेंट पे जाएंगे और फिर प्रोसेस होता है। अगर हो सकता है टाई अप हो तो बड़े लेवल पर मास प्रोडक्शन जो है वो हो सकता है भारत के अंदर मलेरिया वैक्सीन का। सेकंड बात करते हैं एयर इंडिया को लेकर। रेशन में एयर इंडिया को वापस से रीटेक कर लिया गया टाटा के द्वारा। एयर इंडिया के अंदर काफ़ी ज़्यादा डेट देखने को मिलता है, यानी बड़े लेवल पर कर्जा वहाँ पर ये फेस कर रही थी कंपनी। और इससे पहले 1932 में ये टाटा की कंपनी थी, बाद में 1954 में नेशनलाइजेशन कर दिया गया था, राष्ट्रीयकरण कर दिया गया था। बड़े लेवल पर इसमें कर्ज जो है वो कंट्री एक तरीके से देखने को मिला। इसी चीज़ को लेकर सरकार ने इसका डिसइन्वेस्टमेंट जिसको बोल सकते हैं, हंड्रेड परसेंट स्टेक जो है वो टाटा को दे दिया और एटीन थाउजेंड करोड़ रुपये पे करेगी टाटा। और इससे पहले अगर आप देखेंगे टाटा के पास कुछ और एयरलाइंस है, तो इसका कंबाइंड शेयर के बाद ये सेकंड एयरलाइंस होगी टाटा ग्रुप्स के द्वारा। टाटा में भी अलग अलग कंपनीज आपको देखने को मिलेगी अलग अलग लेवल पर, तो ये टेलेस प्राइवेट लिमिटेड जो कि टाटा की सब्सिडरी है वो इसको परचेज करेगी। और ये अनाउंसमेंट हुई थी department of investment and public asset management. इसको लेकर एक डिबेट भी शुरू हुआ है, क्या देश के अंदर निजीकरण या प्राइवेटाइजेशन जो है वो एक इतना ख़राब कदम है या अच्छा है कि बुरा, इसको लेकर काफ़ी ज़्यादा डिबेट है। लेकिन इन सब के बीच में क्योंकि इसकी वजह से बहुत ज़्यादा, यहाँ पर आप देखेंगे 18,000 करोड़ रुपए है, अभी भी लगभग 28,000 करोड़ रुपए और कर्जा जो है सरकार को पे करना है इस कंपनी की वजह से। और लगभग माना जाता है कि डेली बेसिस पर इसका डेट लगातार इंक्रीज हो रहा था, इसलिए गवर्नमेंट ने डिसीजन लिया कि इसकी 100% स्टेक को बेचा जाएगा और वो सेल किए गए टाटा को एक बिड के थ्रू। इसके बाद कोल क्राइसिस के बारे में लगातार न्यूज़ में, कोल क्राइसिस बेसिकली है क्या, उसके बारे में क्यों इतना ज़्यादा न्यूज़ में है। ये रिसेंट में भारत में जितने भी थर्मल पावर प्लांट्स हैं उसमें स्टॉक्स की कमी देखने को मिली, क्योंकि थर्मल पावर प्लांट्स काफ़ी हद तक डिपेंड करते हैं कोल के ऊपर। अभी भी भारत में 70% जो पावर जनरेशन होती है वो होती है फॉसिल फ्यूल्स, और उसमें बड़ा हिस्सा है कोल का, ठीक है। उस कॉन्टेक्स्ट में कोयले की जो स्टॉक है लगभग 4 दिन का या मैक्सिमम किसी किसी में 8 दिन का हमारे पास रहा। ये कमी क्यों हुई, ये सबसे क्राइसिस का मतलब क्या है कि ये शॉर्टेज क्यों हुई, इसके पीछे कई रीजन है। पहला, सितंबर में बारिश होने की वजह से जो माइंस है वो प्रॉपर प्रोडक्शन नहीं कर पाई। सेकंड, अगर आप देखेंगे कोल्स का जो प्रोडक्शन, जो स्टॉक था वो जो इन थर्मल पावर प्लांट्स उन्होंने जो उसको कैरी नहीं किया। इसके अलावा इंटरनेशनल डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ी है, क्योंकि एकदम से दुनिया भर की रिकवरी जो है वो इकोनॉमीज रिकवर कर रही है, तो डिमांड बढ़ी और डिमांड एंड सप्लाई के बीच में जो गैप हुआ उसकी वजह से इश्यू हुआ, क्योंकि भारत अभी भी कोयले के लिए काफ़ी हद तक इंपोर्ट पर डिपेंड रहता है, भले ही भारत में कितना भी कोल प्रोडक्शन हो अभी भी डिपेंडेंसी है, खासकर जो हाई क्वालिटी का यानी अलग-अलग जो इसमें वैरायटीज़ देखने को मिलती है उसमें अच्छे लेवल का जो कोयला हम इंपोर्ट करते हैं, जैसे एंथ्रासाइट है, ठीक है, कोकिंग कोल है हम इंपोर्ट करते हैं, और इसी को न केवल पावर जनरेशन बल्कि एल्यूमिनियम इंडस्ट्री के अंदर भी यूज़ किया जाता है, तो उसमें एक तरीके से इशू क्रिएट हो रहा है सप्लाई के अंदर या सप्लाई डिस्टर्ब हुई, तो उसी चीज़ को लेकर बोला जाता है कि क्या भारत में पावर कट देखने को मिलता है। सेम चीज़ चाइना में देखने को मिली, एकदम से इंपोर्ट की डिमांड बढ़ती है, कोयले की कीमत महंगी होती है, इस तरफ करेंसी की वैल्यू कम होती है, तो ये ओवरऑल एक मिक्स प्रेशर जो देखने को मिलता है उसका इम्पैक्ट है कोल क्राइसिस। तो ये एक इंपॉर्टेंट मैं ब्रीफ में इसके बारे में बता दूं। हालांकि सरकार ये बोल रही है कि पावर कट को लेकर जो इन्फॉर्मेशन है वो बेसलेस है, उसका कोई बेस नहीं है, ठीक है।
इसके बाद छोटी छोटी कुछ और इन्फॉर्मेशन रिसेंट में आपने पढ़ा होगा कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर ने एक नोटिफिकेशन रिलीज किया जिसमें बीएसएफ की जो पावर है बॉर्डर एरिया से, खासकर यहाँ पर पंजाब, वेस्ट बंगाल और असम, वहाँ पर 50 किलोमीटर तक जो है इंक्रीज कर दी है। यहाँ पर इस पावर का क्या मतलब और 50 किलोमीटर का क्या मतलब, जैसे ये बाउंड्री है, ये पाकिस्तान की बाउंड्री है मान लेते हैं, ये बीएसएफ की फोर्सेज है, ठीक है। तो इस बाउंड्री से लेकर 50 किलोमीटर की एरिया तक ये जो है ट्रेस कर सकते हैं, अगर कोई ऐसी चीज़ है जो उसको अरेस्ट कर सकते हैं, सेज कर सकते हैं। ये दो वजह से सरकार ने किया, ये किया कि भाई एक तो अफगानिस्तान से इलीगल ड्रग्स आ सकती है, दूसरा सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव से डिसीजन लिया गया। अब इसी चीज़ को लेकर पंजाब और वेस्ट बंगाल, क्योंकि असम में तो बीजेपी गवर्नमेंट है, इन स्टेट में ये बोला जा रहा है कि भाई आपने फेडरल स्ट्रक्चर का वायलेशन किया। फेडरल स्ट्रक्चर का मतलब क्या है, जिसमें सेंटर स्टेट पावर शेयर करते हैं, पावर सेपरेशन का जो कंसेप्ट है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर नजीब मिराती के बारे में डिस्कशन किया गया, जो लेबनान के बिलियनियर प्राइम मिनिस्टर बने। लेबनान वो कंट्री जो इस टाइम दुनिया का वर्स्ट इकोनॉमिक क्राइसिस फेस कर रही है as per World Bank, right. तो वो बिलियनियर प्राइम मिनिस्टर बने हैं और अभी भी प्रोटेस्ट वहाँ पर कंटिन्यू है। इसके बाद अजय कुमार मिश्रा जो कि काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहे यूपी वॉयलेंस केस में, लखीमपुर खीरी का जो केस था उस कॉन्टेक्स्ट में इनके बारे में बताया गया। लास्ट जो इन्फॉर्मेशन है वो बहुत ही ब्रीफ में मैं डिस्कस करूंगा, ये है climate finance tech transfer norms not defined. Finance minister की तरफ से स्टेटमेंट दी गई है। फाइनेंस मिनिस्टर साहब अभी विजिट पर गए थे यूएस के अंदर। अगर आपको याद हो पेरिस एग्रीमेंट में ये इंश्योर किया गया कि hundred billion dollar per year जो डेवलप्ड कंट्री है वो डेवलपिंग कंट्री को देंगे, तो इसको मेजर कैसे किया जाएगा, टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र को लेकर, इसको लेकर अभी इन्होंने बोला कि कोई आंसर नहीं है, क्योंकि इस तरह के सवाल के बारे में डिस्कशन अभी भी नहीं है, डिफाइन नहीं किया गया है। ये अगर आपको याद हो पेरिस एग्रीमेंट में 2020 से स्टार्ट होना था कि भाई 100 बिलियन डॉलर पर ईयर ये देंगे डेवलप्ड कंट्री, चाहे टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र के थ्रू, लेकिन इनका प्रोसेस क्या होगा उसके बारे में डिफाइन नहीं है। इसके अलावा ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ की मीटिंग होगी ग्लासगो के अंदर, United Nation climate change conference number 26, और जिसको लेकर भारत पर प्रेशर क्रिएट करने की कोशिश की जाती है यूएस यूके के द्वारा कि अनाउंस करिए नेट जीरो एमिशन, लेकिन भारत ने नेट जीरो एमिशन को अनाउंस नहीं किया है। हम लोग, हमारा ये एक सिंपल सा स्टेटमेंट है कि डेवलप्ड कंट्री नेट माइनस की तरफ जाइए और भारत जो है वो पेरिस एग्रीमेंट के अंडर जो टारगेट्स हैं उनको ऑलरेडी हम अचीव कर रहे हैं, उनकी दिशा में बढ़ रहे हैं और उन डायरेक्शन को कंप्लीट कर रहे हैं। तो हमारे ऊपर प्रेशर क्रिएट मत करिए, बल्कि आपको जो है इंश्योर करना है कि नेट माइनस की तरफ जाए। तो ये था इस वीडियो का एंड। थैंक यू ऑल, जय हिंद।